Welcome to one day exam class. देखिए यूपी ट्रिपल एस की ओर से वीडियो और एग्जाम की आपकी डेट लगाई गई है छब्बीस और सत्ताईस जून। इसलिए आपको पिछले बार जो पेपर संपन्न हुआ था उन सारे पेपर को आपको लगा कर जाना है। इससे आपको पेपर का पैटर्न, पेपर का लेवल समझ में आएगा, किस प्रकार से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए थे। पिछले बार दो दिनों में चार शिफ्ट में आपके पेपर हुए थे। उन सारे पेपर को आप कराने का प्रयास करेंगे और आपको देखना है किस पैटर्न में क्वेश्चन पूछे गए थे, क्योंकि पैटर्न सेम रहेगा, कठिनाई का स्तर थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। 120 मिनट का आपको समय मिलेगा और 300 नंबर का अधिकतम आपका पेपर होगा। जैसा कि पिछले बार हुआ था, नोटिफिकेशन में कोई भी चेंजमेंट नहीं होता है, इसलिए 50 क्वेश्चन आपके हिंदी के पूछे जाएंगे, 50 क्वेश्चन आपके रीजनिंग के पूछे जाएंगे और 50 क्वेश्चन सामान्य जानकारी से पूछे जाएंगे। टोटल 150 क्वेश्चन होंगे, 120 मिनट का आपको समय मिलेगा और इन 150 क्वेश्चन में आपको 300 नंबर मिलेंगे। एक क्वेश्चन आपका दो नंबर का होगा और एक बटे दो की नेगेटिव मार्किंग रखी गई है, ये जान करके आपको चलना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पेपर को। आप लोग भी लगाना स्टार्ट करिए और आपको कितना पेपर याद है, कितना पैटर्न आपको याद है, ये भी आपको देखते हुए चलना है। देखिए पहला क्वेश्चन गद्यांश से आया है, इस गद्यांश को आपको पढ़ना है और नीचे देखिए पढ़ने के बाद लिखा गया है उपरोक्त गद्यांश के आधार पर निम्न प्रश्न का आपको उत्तर देना है। ठीक है, तो सबसे पहले गद्यांश को पढ़ना स्टार्ट करते हैं, फिर आपको आगे की चीज़ें जानकारी मालूम चलेगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और पहली बार चैनल पर आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आगे की जो वीडियो है वो आपके पास जल्द से जल्द पहुंच सके। यहाँ पर देखिए लिखा गया उत्साह की गिनती अच्छे गुणों में होती है। किसी भाव के अच्छे या बुरे होने का निश्चय अधिकतर उसको प्रवृत्ति के शुभ या अशुभ के परिणाम के विचार से होता है। वही उत्साह जो कर्तव्य कर्मों के प्रति इतना सुंदर दिखाई पड़ता है, अकर्तव्य कर्मों की ओर होने पर वैसा श्लाघ्य प्रतीत नहीं होता है। आत्मरक्षा, पर रक्षा, देश की रक्षा आदि में निमित्त साहस की जो उमंग देखी जाती है, उसकी सौहार्द का परिपीड़न, डकैती आदि कर्मों का साहस कभी नहीं पहुंच सकता है। यह बात होते हुए भी विशुद्ध उत्साह या साहस की प्रशंसा संसार में थोड़ी बहुत सी होती है। अत्याचारियों या डाकुओं के शौर्य व साहस की कथाएं भी लोग तारीफ करते हुए भी सुनते हैं। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है उपरोक्त गद्यांश के आधार पर निम्न प्रश्न का आपको उत्तर देना है, गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक आपको बताना है। तो यहाँ पर आपने देखा कि यहाँ पर पूरे गद्यांश में उत्साह की चर्चा की गई है। ठीक है, तो यहाँ पर सही ऑप्शन होगा पहला वाला। इसमें जितने भी आपको उत्तर बताए जाएंगे वो ऑफिशियल आंसर की आने के बाद ही जो उत्तर दिए गए थे आयोग की ओर से, वही उत्तर इसमें आपको सही मान करके चलने हैं। अब देखिए इस गद्यांश से एक ही क्वेश्चन पूछा गया था। अब नेक्स्ट देखिए एक दूसरा भी गद्यांश यहाँ पर दिया गया है, इसको पढ़ना है, फिर आगे क्वेश्चन आपको इधर देखने को मिलेंगे। यहाँ पर देखिए कुंती संबंधित क्वेश्चन पूछे गए थे। यहाँ पर लिखा गया कुंती अपने लाडले लाल को, अपने हृदय के टुकड़े को, अपने प्यारे नवजात शिशु को नदी में छोड़ करके लौट आई। वह छोटी नदी थी, वायु अनुकूल थी, दैव की गति जानी नहीं जाती, वह चंबल नदी में जाकर के मिलती है।
अब इस शिशु की पिटारी बहती बहती चंबल नदी में आ गई, मतलब पहले नदी में छोड़ी थी तो नदी जो थी वो चंबल नदी में आकर के मिल गई। इटावा के पास चंबल नदी जो है वो यमुना में मिल गई, तो जहाँ पर बच्चा छोड़ा गया था वो नदी पहले चंबल में मिली और चंबल फिर यमुना नदी मिल जाती है। अतः चंबल नदी के प्रवाह के साथ वह यमुना जी में आ गई और यमुना जी जो है प्रयाग में आप जानते हैं यमुना और गंगा का संगम होता है, तो प्रयाग की ओर बढ़ी और तीर्थराज प्रयाग में जाकर के श्री यमुना जी गंगा जी में मिल जाती हैं। अतः अब वह मंजूषा शिशु को लेकर के काशी की ओर बह चली। अब गंगा नदी जो है काशी की ओर बहने लगी, उसके साथ ना कोई महल मल्लाह था ना कोई पथ प्रदर्शक था, भाग्य उसे स्वयं बहा करके ले जा रहा था, मतलब भाग्य बहा करके ले जा रहा था। जो कुंती का पुत्र थे जिनका नाम आप जानते हैं कर्ण था। अब यहाँ पर लिखा गया है काशीपुरी पाटलिपुत्र आज राज्यों की सीमा पार करती हुई गंगा के प्रवाह के साथ वह मंजूषा बिना किसी रुकावट के आगे बढ़ती चली जा रही थी। आगे चलकर वो अंग देश की सीमा में जा पहुंची, मानो उसकी यात्रा समाप्त होगी। उसी समय चंपा नगरी के राजा अधिरथ, ठीक है, अपनी स्त्री राधा और अपने सेवक सहित गंगा में स्नान करने आए थे। उन्होंने दूर से इस सुंदर सी पेटी को जाह्नवी की लहरों के साथ क्रीड़ा करते देखा। अंत में उन्होंने अपने सेवकों को आज्ञा दी, सामने यह जो मंजूषा बहती आ रही है उसे पकड़कर लाओ। तो ये पूरा गद्यांश था। अब चलिए हम लोग प्रश्न की ओर चलते हैं। एक क्वेश्चन तो देखिए पहले गद्यांश से पूछा गया था, अब दूसरा, तीसरा, चौथा इस गद्यांश से पूछे जा रहे हैं। यहाँ पर लिखा गया कुंती अपने नवजात शिशु शिशु को कहाँ पर छोड़ करके आई थी? तो कुंती तो छोड़कर आई थी एक नदी में, तो सही ऑप्शन होगा नदी। समझ गए आप। अब यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन है, मंजूषा को कौन लेकर जा रहा था? तो मंजूषा मतलब होता है पिटारा या पिंजड़ा, जिसमें बच्चा रखा हुआ था उसे मंजूषा कहा जाता है, तो पिटारा कह लीजिए। तो मंजूषा को कौन लेकर जा रहा था? तो मंजूषा को भाग्य लेकर जा रहा था, उसका कोई पथ प्रदर्शक नहीं था, भाग्य उसे बहा करके आगे लेता जा रहा था। डी ऑप्शन सही होगा। राजा अधिरथ ने सेवकों को क्या आज्ञा दी थी? तो राजा अधिरथ ने क्या आज्ञा दी थी कि मंजूषा को ले आओ, जो बहती हुई जो पिटारा है उसको लेने की आज्ञा दी थी। तो पहला वाला ऑप्शन सही होगा। पांचवा क्वेश्चन है, चंपा नगरी के राजा किसके साथ गंगा स्नान करने आए थे? तो चंपा नगरी के जो राजा थे अधिरथ, वो किसके साथ आए थे? राधा और सेवक के साथ, मतलब अपनी पत्नी और सेवकों के साथ स्नान करने आए थे। तो यहाँ तक इसके पांच क्वेश्चन जो थे, मतलब चार क्वेश्चन इस पैराग्राफ से पूछे गए थे, वो कंप्लीट हो जाते हैं। अब देखिए छठवां क्वेश्चन है, जब कोई सरकारी पत्र ज्ञापन या कार्यालय ज्ञापन एक साथ अनेक परिस्थितियों में भेजा जाता है तो क्या कहलाता है? देखिए संप्रेषण और पत्र से दो से तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे और ये पत्र लेखन और संप्रेषण क्वेश्चन आपको कराने का प्रयास करेंगे। आप लोग जुड़े रहेंगे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जो हैं ये सब कुछ करा देंगे और इससे कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा गया जब कोई सरकारी पत्र या ज्ञापन, कार्यालय ज्ञापन एक साथ अनेक प्रतियों में भेजा जाता है तो इसे कहते हैं परिपत्र, इंग्लिश में कहते हैं सर्कुलर। ठीक है, समझ गए आप? तो सही ऑप्शन होगा इसका डी वाला ऑप्शन। सातवां क्वेश्चन है, जब एक अधिकारी दूसरे अधिकारी को व्यक्तिगत नाम से पत्र भेजता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं अर्ध सरकारी पत्र। ये डिफिनेशन है, आपको याद करनी पड़ेगी। जब एक अधिकारी जो है व्यक्तिगत रूप से पत्र भेजता है तो वो जिसके नाम से भेजता है वही उस पत्र को पढ़ सकता है, उसके नीचे का अधिकारी या ऊपर के अधिकारी नहीं पढ़ सकता। जिस नाम से पत्र भेजा जा रहा है वही उसको पढ़ सकता है। ये सिर्फ बराबर स्तर के या फिर नीचे के अधिकारियों को ये पत्र भेजा जाता है, ऊपर स्तर के अधिकारियों को ये नहीं भेजा जाता। इसमें व्यक्तिगत शैली का प्रयोग किया जाता है, इसमें आप प्री का संबोधन कर सकते हैं। इस प्रकार से ये पत्र होता है। इसे अर्धशासकीय पत्र या अर्ध सरकारी पत्र कहते हैं। सही ऑप्शन होगा बी ऑप्शन। आठवां नंबर क्वेश्चन है, एक विद्यार्थी को अपने स्कूल के प्रधानाचार्य को अभि अभिनिवेदन में क्या लिखना चाहिए? तो आप लोगों ने सभी ने छुट्टी के लिए एप्लीकेशन लिखा होगा, तो आप लोग लास्ट में क्या लिखते हैं? आपका आज्ञाकारी शिष्य एक्स वाई जेड जो भी आपका नाम होता है उसको लिखते हैं। तो सी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। भवदीय कब लिखते हैं? भवदीय में क्या होता है, जब दो अपरिचित व्यक्ति होते हैं, जब आपकी जानकारी उसके सामने वाले के साथ नहीं होती है, तब आप लोग भवदीय लिखते हैं, नीचे भवदीय में अपना नाम लिखते हैं। लेकिन आपका जब प्रधानाध्यापक है तो उसके बारे में आपको नॉलेज है और आपको नॉलेज है तो यहाँ पर आपका आज्ञाकारी शिष्य आप लिखते हैं। अब देखिए संक्षेपण से क्वेश्चन आया है, संक्षेपण मूल पाठ से कितने शब्दों में लिखना चाहिए? देखिए संक्षेपण का मतलब होता है सारांश या भावार्थ समझ लीजिए या संक्षेप रूप समझ लीजिए। जैसा कि आप यहाँ पर देखिए, ये पूरे गद्यांश को देख लीजिए। अब यहाँ पर ये पूरा गद्यांश, ये पूरा बड़ा से गद्यांश है और इधर भी जुड़ा हुआ गद्यांश है, तो ये पूरा मूल पाठ हो गया। तो मूल पाठ का एक बटे तीन शब्दों में संप्रेषण होता है। अगर आपको यही कहानी को शॉर्ट में समझानी है तो जितना ये लेटर यहाँ पर जितने लाइनों में लिखा गया है उसका एक बटे तीन, मान लीजिए कि इतने में आपको सब कुछ कंप्लीट करके देना है कि कुंती अपने बच्चे को यहाँ पर छोड़ कर आई थी, बाद में राजा को ये ले, ले, राजा को इनका पिटारा मिला और उसको रख लिया। तो यहाँ पर आपको इतने शब्दों में एक बटे तीन शब्दों में मूल पाठ का एक बटे तीन शब्दों में आपको संप्रेषण लिखना होता है। तो यहाँ पर देखिए लिखा गया है कितने शब्दों में आपको लिखना है, एक तिहाई शब्दों में, मूल पाठ का एक तिहाई शब्दों में संक्षेपण आपको समझाना होता है। ठीक है, समझ गए? ये आपको याद करके चलना। ये सारे क्वेश्चन आपको संक्षेपण के पत्र लेखन के हम कराएंगे, आप लोग लगातार जुड़े रहिएगा, आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। दसवां क्वेश्चन है, हिंदी में ध्वनि कितने प्रकार की होती है? तो ध्वनि कितने प्रकार की होती है? एक स्वर होता है और एक व्यंजन होता है। तो कितने प्रकार की ध्वनि हो गई? दो प्रकार की हो गई, ए वाला ऑप्शन सही होगा। मात्रा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? ये क्वेश्चन बहुत लोगों ने गलत करके आया था। देखिए मात्रा के आधार पर आप लोग पढ़ते होंगे ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और बहुत लोग प्लुत स्वर भी पढ़ते हैं, सभी लोग तो पढ़ते हैं प्लुत स्वर। अब देखिए बात यह है कि आपसे हिंदी का पेपर पूछा जा रहा है, तो हिंदी के पेपर में ह्रस्व स्वर और दीर्घ स्वर ये दो ही आपके स्वर होते हैं मात्रा के आधार पर, इसलिए आयोग ने उत्तर माना था पहला वाला ऑप्शन दो ही उत्तर माना गया था। प्लुत स्वर जो होता है वो संस्कृत में होता है, संस्कृत में मात्रा के आधार पर तीन होते हैं, लेकिन संस्कृत से जब हिंदी में रूपांतरण होता है तो प्लुत स्वर हिंदी में नहीं आता है। हिंदी में दो ही प्रकार के होते हैं, ह्रस्व और दीर्घ। ह्रस्व में आपको मालूम है जिसमें एक मात्रिक होते हैं, छोटा आ, ई, उ, री जो होते हैं वो ह्रस्व में आते हैं। दीर्घ में जो बड़े मात्रा वाले होते हैं, जैसे बड़ा आ हो गया आपका, बड़ी ई हो गई, बड़ा ऊ हो गया, ए, आई, ओ, औ, इस प्रकार से आपके दीर्घ में आते हैं। तो यहाँ पर सही ऑप्शन होगा दो। बहुत से लोगों ने तीन करके आए थे, जो सबका गलत हो गया था कि प्लुत स्वर जो है वो हिंदी में नहीं होता है, संस्कृत में होता है। तो यहाँ तक हमारे ग्यारह कंप्लीट हो गए। अब आपसे पूछा गया जिह्वा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं, तो जिह्वा के आधार पर आपको बताना है। तो जिह्वा के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है अग्रस्वर, जो आगे के जीभ से बोला जाता है। फिर होता है मध्य स्वर, जो मध्य भाग से बोला जाता है जीभ के। और तीसरा होता है पश्च स्वर, जो जीभ के पिछले हिस्से से बोला जाता है। अब आगे से क्या बोला जाता है, जैसे छोटी ई हो गया, बड़ी ई, ए, आई जो हो गया, वो आगे के जीभ के भाग से बोले जाते हैं। मध्य भाग से आ बोला जाता है और पश्च भाग से जीभ के जो बड़ा मात्रा वाले हैं, जैसे आ हो गया, ऊ हो गया, बड़ा ऊ हो गया, ओ हो गया, अ हो गया, ये सब चीज़ें जो हैं वो पश्च भाग से बोली जाती हैं। तो तीन यहाँ पर प्रकार से होते हैं जीवा के आधार पर। सही ऑप्शन हमारा बी वाला ऑप्शन हो गया। अब यहाँ पर लिखा गया निम्न में से आपको कौन सा शब्द पुल्लिंग है। देखिए पुल्लिंग और स्त्रीलिंग पहचानने के लिए आपको सबसे पहले आकारांत इकारांत तो आप लोग पढ़ लीजिए, लेकिन जब भी चार ऑप्शन दें तो इसमें आप लोग क्या करिए, एक सेंटेंस बना लिया करिए, एक वाक्य बना लीजिए, और वो वाक्य जो है अगर पुल्लिंग में आ रहा है तो पुल्लिंग होगी, अगर स्त्रीलिंग में आ रहा है तो स्त्रीलिंग होगी। जैसे यहाँ पर आप इसे पढ़ने का प्रयास करिए, यहाँ पर देखिए दया, आप, आप दया को बनाइए, दया क्या है यहाँ पर, द, अगर आप दया को बनाने का प्रयास करेंगे तो दया करनी चाहिए, तो दया करना नहीं चाहिए, दया करनी चाहिए, तो दया एक प्रकार से स्त्रीलिंग में प्रयोग आप करेंगे। वहीं पर आभार को अगर आप देखेंगे तो आभार व्यक्त करना चाहिए होता है, आभार व्यक्त करनी नहीं चाहिए, आभार व्यक्त करना चाहिए। तो यहाँ पर आभार जो है वो पुल्लिंग में आ जाएगा, ठीक है। भाषा बोली जाती है, भाषा बोला नहीं जाता है, तो भाषा स्त्रीलिंग में आप प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग सेंटेंस में अगर कर लेंगे तो आपके लिए आसानी होगी। तो सही ऑप्शन होगा आभार, यहाँ पर पुल्लिंग है। अब देखिए यहाँ पर चौदह नंबर में आपको बताना है इसमें पुल्लिंग क्या है, इसमें भी आप लोग सेंटेंस बनाने के लिए प्रयोग करिए।
देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कष्ट होता है, कष्ट जो है हमेशा होता है, तो यहाँ पर पुल्लिंग होगा कष्ट। बाकी चीज़ें आप जानते हैं, सेना जो है, सेना युद्ध के लिए तैयार हो रही है, हो रहा है नहीं होता है, तो बाकी स्त्रीलिंग में प्रयोग होंगे। और यहाँ पर कष्ट जो है वो पुल्लिंग में प्रयोग होगा। सबका आप सेंटेंस बना करके चेक कर सकते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको स्त्रीलिंग चुनना है। जैसे विवाद हो गया, रूप हो गया, सार हो गया, आय हो गई। तो जैसे आपसे कोई आपकी आय पूछता है तो क्या कहता है, आपकी आय कितनी है? तो आय कितनी है तो स्त्रीलिंग हो गया ना, तो आय जो होगी वो स्त्रीलिंग होगी। आय कितना है नहीं पूछता, आय कितनी है पूछता है। विवाद होता है, विवाद जो है पुल्लिंग हो गया, सारे भी आपका पुल्लिंग हो गया, रूप भी पुल्लिंग, आय जो है वो स्त्रीलिंग में आएगी। सोलह नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको फिर से स्त्रीलिंग की पहचान करनी है। देखिए सभा यहाँ पर जो है, सभा चलती है, कोई सभा जो चल रही है उसको आप क्या कहते हैं, सभा चलती है, सभा चलता नहीं कहते हैं आप। तो सभा का जो प्रयोग है वो स्त्रीलिंग में होता है। गृह प्रवेश किया जाता है, किया नहीं, की नहीं जाती है, किया जाता है, तो यहाँ पर ये पुल्लिंग हो जाएगा। चंदन लगाया जाता है, पत्ता गिरता है, तो ये सब पुल्लिंग में आप देख रहे हैं प्रयोग हो रहा है, लेकिन सभा चलती है। इस प्रकार मैं आपको सिंपल से समझने के लिए इस सेंटेंस बताने के प्रयास कर रहा हूँ। बाकी अगर आपको अकारांत इकारांत पढ़ करके ट्राई करना है तो अभी आप लोग कर लीजिएगा। संधि कितने प्रकार की होती है? संधि देखिए तीन प्रकार की होती है। पहली आपकी स्वर संधि, दूसरी आपकी व्यंजन संधि, तीसरी आपकी विसर्ग संधि। तो इसमें ज़्यादा कुछ आपको समझाना नहीं है। सही ऑप्शन होगा इसका बी वाला ऑप्शन। आप देखिए यहाँ पर आपको अठारह नंबर क्वेश्चन में सदानंद का संधि विच्छेद आपको करना है। सदानंद, तो यहाँ पर देखिए सत प्लस आनंद होगा, ठीक है, पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा, सत प्लस आनंद। यहाँ पर ता जो है वो तीसरे वर्ण में चेंज हो जाता, ता था दा, ठीक है, तो ये होता है आपका विसर्ग संधि, विसर्ग नहीं व्यंजन संधि में आपका होता है। ता जो है वो तीसरे वर्ण में चेंज हो जाता है, तो यहाँ पर व्यंजन संधि होगी, समझ गए आप। तो पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। इसी प्रकार से वागीश बनता है, वाक प्लस ईस, तो का जो है वो तीसरे में चेंज हो जाता है तो वागीश बन जाता है। तो ता जो है वो तीसरे में चेंज हो जाएगा, ता था दा अपने तीसरे वर्ड में, तो यहाँ पर व्यंजन संधि होगी, ए वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। पुस्तकालय, पुस्तक प्लस आलय, यहाँ पर दीर्घ संधि है और ये दीर्घ संधि जो होती है वो स्वर संधि में आती है। अभि प्लस उदय, अभि प्लस उदय, यहाँ पर यण संधि का प्रयोग किया गया है। इस संधि को जब आप अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको मालूम चलेगा। ई जो है वो या में चेंज हो जाता है, तो अभि प्लस उदय अभ्युदय बन जाएगा। सही ऑप्शन होगा ए वाला ऑप्शन, यहाँ पर यण संधि का प्रयोग किया गया है।
इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए यथासंभव में कौन सा समास है, ये आपको बताना है। आप लोग चैप्टर देख लीजिएगा किन चैप्टर पर फोकस कर रहे हैं, इसी पैटर्न में आपका पेपर बनेगा। एजेंसी थोड़ी चेंज हो जाएगी क्योंकि पिछले बार दूसरी एजेंसी थी, अब की बार दूसरी हो जाएगी, लेकिन आपका सिलेबस तो इसी प्रकार से ही रहेगा। यथासंभव आपको मालूम है कि इसमें अव्ययी भाव समास होगा। अव्ययी भाव समास में पूर्व पद जो होता है वो प्रधान होता है, यहाँ पर यथा जो है वो प्रधान है। और आपको याद भी रखना, जब अव्ययी भाव समास होता है वहाँ पर ज़्यादातर जो शब्द आते हैं आगे उसमें आता है अनु, आ, प्रति, हर, यथा, यथावत, भर। इस प्रकार से जो शब्द आगे लगा होता है, जैसे यथा लगा है ना तो अव्ययी भाव होगा, यथावत लगा हो, प्रति लगा हो, अनु लगा हो, आ लगा हो, हर लगा हो, भर लगा हो, भरपेट जैसे हो गया, तो इस प्रकार से वहाँ पर अव्ययी भाव समास होता है। तो इस तरह से भी आप पहचान सकते हैं। और जैसे 22 नंबर क्वेश्चन है, परमेश्वर में कौन सा समास है? तो परम है जो ईश्वर, तो वहाँ पर परमेश्वर बनेगा। यहाँ पर कर्मधारय समास है क्योंकि परम जो है एक प्रकार का विशेषण है, तो कर्मधारय में प्रथम पद जो होता है वो विशेषण होता है। तो परम है जो ईश्वर उसे कहते हैं परमेश्वर। सही ऑप्शन होगा बी वाला ऑप्शन। तेईस नंबर क्वेश्चन है, अध्यक्ष में कौन सा उपसर्ग है? यहाँ पर देखिए ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, लेकिन इसमें ऑप्शन में गलती की गई है, बाद में इसमें सुधार भी किया गया था। देखिए अध्यक्ष जो बनता है वो अधि प्लस अक्ष करके अध्यक्ष बनता है, तो अधि जो होगा वो इसके आगे लगेगा, उपसर्ग हमेशा आगे लगता है, तो अभी की जगह पर इसे अधि लिखना चाहिए था। इस हिसाब से पहला वाला ऑप्शन ये सही होता, लेकिन इसमें गलती की गई थी, बाद में इस क्वेश्चन को हटाया भी गया। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, संग्राम में आपको उपसर्ग बताना है। देखिए संग्राम भी आप संधि से अगर पढ़ने का प्रयास करेंगे तो सम प्लस ग्राम होता है संग्राम, तो वहां पर से आपको सम मिलेगा, उपसर्ग जो आगे मिलेगा वो सम मिलेगा, सन नहीं मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर माँ लगता है, तो सही ऑप्शन होगा चौबीस का बी वाला ऑप्शन। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, सावधानी में कौन सा प्रत्यय है? और प्रत्यय हमेशा पीछे लगता है, सावधान से सावधानी बना है, ठीक है। तो सावधान के आगे आप क्या लगाए हैं? तो सावधान के आगे ई लगी है, तो सावधानी बनाए, सही ऑप्शन होगा सी वाला ऑप्शन। जिंदगी में कौन सा प्रत्यय है? तो जिंदा के बाद जिंदगी बनती है, तो यहाँ पर गी प्रत्यय मतलब गी जो है वो लास्ट में लगाया गया है, ए वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। निम्न में से कौन सा तत्सम है? तत्सम मतलब तत् प्लस सम, तत् प्लस सम मतलब कि जो संस्कृत से आया हो, तो इसमें से आपको बताना है संस्कृत का शब्द कौन सा है। तत्सम, तद्भव, तद्भव मतलब होता है उससे उत्पन्न, मतलब संस्कृत से जो उत्पन्न होता है उसे तद्भव कहते हैं। और तत्सम मतलब होता है उसके समान, मतलब संस्कृत के समान। इसमें से कौन सा शब्द आपको लग रहा है?
प्रिय हो गया, प्रिया हो गया, मोर हो गया, चार हो गया। तो प्रिय तो कहते हैं ना, संस्कृत में प्रिय कहते हैं, और उसका हिंदी रूपांतरण जब हो जाता है तो पिया बन जाता है। तो सही ऑप्शन होगा ए वाला ऑप्शन। बाकी आप जानते हैं मोर को तत्सम में मयूर कहते हैं, चार को चतुर्थ कहते हैं, और पिया तो ये तद्भव है, इसको तो प्रिय कहते हैं। तो प्रिय जो है वो संस्कृत का है। अब यहाँ पर पूछा गया है निम्नलिखित में से तत्सम नहीं है। अब तत्सम नहीं है तो तद्भव होगा, और तद्भव जो होगा वो हिंदी का होगा। तो समझिए आप लोग। अब देखिए चार जो है वो हिंदी का है, संस्कृत में से चतुर्थ कहते हैं, और बाकी यहाँ पर संस्कृत से लिए गए वचन को देखिए हिंदी में बचन कहते हैं, बचन। तो ये तो आपका तत्सम हो गया। सलाका, सलाका को हिंदी में कहते हैं सलाई कहते हैं, और तिक्त को क्या कहते हैं, तिक्त को तीता कहते हैं। तो चार को चतुर्थ कहेंगे, चार हिंदी से लिया गया है, तत्सम नहीं है इसका मतलब तद्भव आपसे पूछा है, सही ऑप्शन डी वाला। इसमें से आपको विदेशज चुनना है। विदेशज कौन सा है? तद्भव, तत्सम, देशज, विदेशज आप पढ़ते होंगे। तो रिक्शा जो यहाँ पर है वो विदेशज है, तेंदुआ अपने मतलब कि देशज है, जूता भी देशज है, नौ जो है वो तत्सम है। तो ए वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर तीस नंबर क्वेश्चन है, गाय कौन सी संज्ञा है? तो गाय, गाय क्या है? गाय एक पूरी जाति का बोध कराती है ना, तो गाय एक जातिवाचक संज्ञा है। इकतीस नंबर में कौन सा भाववाचक संज्ञा है? अब इसमें से भाव आपको किसमें मालूम चलेगा? बीमारी, बीमारी एक प्रकार का भाव है। हिंदी में कुल कितने सर्वनाम हैं? तो हिंदी में टोटल ग्यारह सर्वनाम हैं। समझ गए कौन कौन से हैं? आप लोग इसे लिख लीजिए कहीं पर। मैं, तू, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या, इस प्रकार से ग्यारह जो सर्वनाम हैं वो हिंदी में होते हैं। तो सही ऑप्शन होगा सी वाला। सर्वनाम के कुल कितने भेद होते हैं? तो सर्वनाम के कुल कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं, बी वाला ऑप्शन। कौन कौन से? पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक और प्रश्नवाचक, ये छह प्रकार के आपके होते हैं। एक आपका निजवाचक होता है, तो छह टोटल आपके सर्वनाम होते हैं। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, पर्वती कौन सा विशेषण है? तो आप जानते हैं विशेषण में एक गुणवाचक विशेषण भी है। तो गुणवाचक विशेषण संज्ञा या सर्वनाम के आकार, प्रकार, गुण दोष, रंग रूप को जो दिखाता है उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। तो पर्वत की गुण को दिखा रहा है पर्वतीय, तो सही ऑप्शन होगा ए वाला। इसमें से कौन सा शब्द विशेषण है? तो विशेषण बताइए इसमें से कौन सा है?
जो किसी चीज़ की विशेषता बताता है, तो चमकीला जो है विशेषता बताएगा। भाई किसी चीज़ की चमकीला तो होगा ना, क्या चीज़ चमकीली है तो उसकी विशेषता बता रहा है शब्द चमकीला। बी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। जो शब्द संज्ञा की विशेषता बताता है उसे हम लोग विशेषण कहते हैं। आसान सा ही है। तो राम सो रहा है, इसमें कौन कौन सी क्रिया है? देखिए जब भी आपसे पूछे कि ये सकर्मक है कि अकर्मक है, तो आप लोग दो चीज़ पूछने का प्रयास किया करिए वाक्य से, क्या पूछिए और कहाँ पूछिए। जैसे राम सो रहा है तो राम तो राम क्या सो रहा है, कोई अर्थ निकल रहा है? नहीं निकल रहा। राम कहाँ सो रहा है, कोई अर्थ निकल रहा है? नहीं निकल रहा। बस राम सो रहा है, राम जो है कर्ता हो गया और सो रहा है क्रिया हो गई, इसमें कर्म तो है ही नहीं है, तो ये अकर्मक हो जाएगा। जैसे राम विद्यालय में सो रहा है, तब आप पूछेंगे राम कहाँ सो रहा है, तो राम उत्तर आएगा विद्यालय में सो रहा है। अगर यहाँ पर विद्यालय लिखा होता तो हो जाता ये सकर्मक, लेकिन यहाँ पर कर्म नहीं है, कर्ता है, क्रिया है, तो ये अकर्मक हो गया। सही ऑप्शन हो गया ए वाला ऑप्शन। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, वह एक सप्ताह बाद आया, इस वाक्य में क्रिया विशेषण आपको पहचानना है। जो क्रिया की विशेषता बताए उसे हम लोग कहते हैं क्रिया विशेषण। अब यहाँ पर क्रिया क्या है? क्रिया जो है आया है, उसके पहले उसकी विशेषता बताने वाला आएगा, बाद आया ना तो बाद हो जाएगा क्रिया विशेषण। सही ऑप्शन होगा सी वाला। सेनाएँ युद्ध क्षेत्र से आगे बढ़ी, तो सेनाएँ युद्ध क्षेत्र से आगे बढ़ी, इसमें आपको संबंधवाचक बताना है। तो संबंध कौन दर्शाएगा? सेनाएँ तो बढ़ी हैं, लेकिन किधर बढ़ी? आगे बढ़ी ना, तो संबंध को आगे वाला बता रहा है, सी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। वह आया और मैं गया, तो इस वाक्य में आपको समुच्चय बोधक बताना है। समुच्चय बोधक मतलब होता है जोड़ने का प्रयास करता है। तो यहाँ पर वह आया और मैं गया, तो यहाँ पर जोड़ने काम किया और ने, तो और जो होगा यहाँ पर समुच्चय बोधक होगा। हाय अब मैं क्या करूं, इस वाक्य में विस्मय बोधक आपको पहचानना है। तो विस्मय बोधक तो एक बच्चा ही पहचान सकता है, क्योंकि उसके आगे जो है एक्सक्लेमेटरी का निशान होता है, इस प्रकार का इलास का निशान होता है। तो हाय के आगे यहाँ पर निशान लगाए तो हाय जो होगा विस्मयादि बोधक होगा, ए वाला ऑप्शन सही होगा। कौन सा अनेक का पर्यायवाची है? अनेक मतलब होता है सेना, तो समझने की आवश्यकता नहीं, अनेक जो है सेना का पर्यायवाची है। तो पर्यायवाची, विलोम शब्द, ये सब टॉपिक आपको तैयार करके चलने हैं। एक आपको लिस्ट बना करके दे देंगे, ये ये टॉपिक आपको वीडियो के लिए पढ़ करके जाने और कौन से टॉपिक नहीं पूछे गए इसके लिए भी आपको हम वीडियो बना करके देंगे।
कपड़ा का पर्यायवाची आपको बताना है। कपड़ा का देखिए क्या होता है, वसन। पर्यायवाची आपको पढ़ना पड़ेगा, वसन। चवालीस नंबर क्वेश्चन है, आकाश का आपको विलोम बताना है। देखिए आकाश का विलोम क्या होता है, आकाश ऊपर होता है तो विलोम करेंगे तो नीचे आएगा, तो नीचे क्या होती है, नीचे धरती होती है, तो धरती आपको नहीं करना, एक फिक्स इसका बना हुआ है, आकाश का पताल होता है, समझ गए आप। तो सही ऑप्शन होगा बी वाला। बहुत से लोग धरती को लगा कर चले आएंगे, लेकिन वो नहीं होता, हर चीज़ का एक अपोजिट बना हुआ है। अगर यहाँ पर पताल नहीं होता तो फिर आप धरती एक बार सही कर सकते थे, लेकिन जब पताल उसका एग्जैक्ट अपोजिट यहाँ पर रखा गया है तो यहाँ पर आप पताल को ही सही करेंगे। अब देखिए पृथ्वी का विलोम क्या होगा, पृथ्वी का देखिए यहाँ पर अगर विलोम की बात करेंगे तो आकाश होगा, पृथ्वी नीचे होती है, आकाश ऊपर होता है, और उसके अलावा यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं रखा गया है, तो आप उसमें से चुनाव भी नहीं कर सकते हैं, चाहे इसका अपोजिट आपको लग रहा हो या नहीं लग रहा हो, फिर भी आपको आकाश को चुनना पड़ेगा, क्योंकि एक ही ऑप्शन आपको इसमें दिया गया है। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, अभय और अभय और उभय का युग में आपको अर्थ बताना है। जैसे अभय मतलब क्या होता है, अभय मतलब होता है जो किसी से नहीं डरता है, निर्भय होता है, और उभय मतलब होता है दोनों। तो अभय और उभय का अर्थ है निर्भय और दोनों। आपने पढ़ा होगा ना उभय लिंगी, मतलब जो दोनों लिंग का होता है उसे कहते हैं उभय लिंगी। तो इस प्रकार से आपने अर्थ समझ लिया इसका। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, अली और अली का आपको अर्थ बताना है, दोनों अली का। जानकारी अच्छी लगे, वीडियो अच्छी लगे तो आप लोग लाइक अवश्य करिएगा। आपको लगातार हम इसके आगे के पार्ट देने का प्रयास करेंगे, अगर आपको ये सब कुछ पसंद आएगा। अब यहाँ पर देखिए अली मतलब होता है जो छोटी ला में छोटी की मात्रा लगी है उसका मतलब होता है भौरा, और जिसमें बड़ी की मात्रा लगी अली मतलब सखी होता है। तो भौरा और सखी इसका सही ऑप्शन होगा। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, उपसर्ग का शब्दांश आपको बताना है। उपसर्ग किसे आप कहते हैं? तो देखिए उपसर्ग के आपने अभी आगे क्वेश्चन किए हुए हैं, तो उपसर्ग हमने आपको बताया था किसी भी शब्द के आगे जो लगता है वो उपसर्ग लगता है। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया, किसी शब्द के आगे जो है उपसर्ग जुड़ता है। अभी अध्यक्ष वाला बताया था ना, आदि जो लगाना आगे लगता है और प्रत्यय हमेशा पीछे लगता है, तो सही ऑप्शन होगा सी वाला ऑप्शन। कौन सा शब्द शुद्ध है? अब यहाँ पर देखिए छियालीस लिखा गया है, तो आपको बताना है शुद्ध कौन सा है। छियालीस आप कैसे लिखेंगे? इसमें ला में जो होगा बड़ी ई की मात्रा बनेगी और छियालीस बनेगा, तो ये पहला वाला ऑप्शन जो है वो सही ऑप्शन है। छियालीस जो है पहले वाले ऑप्शन जिस प्रकार से लिखा गया वही सही ऑप्शन है। अब देखिए यहाँ पर पचास नंबर में आपसे उज्जवल या उज्ज्वलन पूछा गया, कैसे लिखेंगे? ये बहुत बार आता है। और जो उज्जवल होता है इसमें जा जो होते हैं वो भी आधा होता है और वह इस प्रकार से लिखा जाता है। उज्जवल या फिर उज्ज्वलन पूछा है तो सही ऑप्शन होगा पहला वाला ऑप्शन। तो इस प्रकार से ये पचास क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। तो हिंदी के सेक्शन के क्वेश्चन थे।
आपने इसमें से कितने क्वेश्चन सही किए हैं, आपने पहले कितने सही किए थे और अब आप 18 में पेपर हुआ था, अब आप 23 में कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। पेपर का लेवल सही था, इसमें आपको 50 में 50 सही करने का प्रयास करना पड़ेगा। तब आप हिंदी का देखिए सेक्शन आपको मजबूत करना है और रीजनिंग का आपको मजबूत करना है। अगर जीएस में आप 50 में 30 भी कर लेते हैं तो आपको सिलेक्शन के चांसेस बिल्कुल हाँ के बराबर हो जाएंगे। तो ये दो चीज़ में आपको फोकस करना है, हिंदी में और रीजनिंग में। जीएस तो बहुत लोगों के देखिए 50 में 30-35 तक हो जाए तो बहुत बड़ी बात होती है। तो जो सेक्शन में आप 50 में 50 कर सकते हैं उसकी तैयारी आपको बेहतर करके चलनी है और उसमें हम आपका सहयोग करेंगे। हम आपको लगातार इसके पेपर कराएंगे। अभी देखिए हिंदी का टॉपिक कंप्लीट किया है, आपके कमेंट आएंगे तो उसका रीजनिंग का और जीएस के पार्ट को भी कंप्लीट करेंगे और चारों पेपर इस प्रकार से कंप्लीट करेंगे। फिर आपको पत्र लेखन कराएंगे और इसमें से आपको टॉपिक बताएंगे कि हिंदी से कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं और कौन-कौन से टॉपिक से वीडियो में क्वेश्चन नहीं पूछे गए, तो उन पर आपको फोकस कर चलना है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और पहली बार आप लोग अगर आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो जो है वो जल्द से जल्द प्राप्त हो, हो सकें। किसी प्रश्न में आपको डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।